ओके, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Binding Energy of Nucleus. तो बाइंडिंग एनर्जी का डेफिनेशन सबसे पहले पढ़ते हैं। The binding energy of nucleus of atomic number Z and mass number A is defined as this. अब ये कैसे आया समझते हैं अभी, है ना। यहाँ पे एम पी और एम एन और M A Z are the mass of proton, neutron and nucleus respectively. इसको समझते हैं, ठीक है। <clears throat> देखिए, सपोज हमारे पास न्यूक्लियस है, उसमें कुछ न्यूट्रॉन्स रखे हुए हैं, कुछ प्रोटॉन्स रखे हुए हैं, आपस में बॉन्ड बने हुए हैं इनके, करेक्ट। तो अगर इस न्यूक्लियस में से एक न्यूट्रॉन को या एक न्यूक्लियॉन को बाहर निकालना रहे तो आपको ये दो बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे, इसके लिए आपको कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो एनर्जी आपने दे दी और ये बाहर आ गया। अब बचे तीन, फिर आपने इसको तोड़ के बाहर निकाल दिया, फिर इसको तोड़ के बाहर निकाल दिया, फिर इसको तोड़ के बाहर निकाल दिया। एक टाइम ऐसा आया आपने एनर्जी दे दे के दे दे के दे दे के न्यू, सारे न्यूक्लियॉन्स को सेपरेट कर लिया, करेक्ट। तो जो आपने एनर्जी दी वो कहाँ गई? वो जो ये फ्रैक्शन आपने किए ना अलग अलग न्यूक्लियॉन्स, ये अपने साथ खर्च हो गई ना वो एनर्जी जो आपने लगाई है, तो वो एनर्जी अपने साथ लेके चले गए। इसका मतलब ज्यादा एनर्जी किसके पास हुई? जब न्यूक्लियस सारे न्यूक्लियॉन्स के साथ बंधा हुआ था या जब सारे न्यूक्लियॉन फ्री थे। ऑब्वियसली इस स्टेट में एनर्जी जो है वो ज्यादा है क्योंकि हमने इसमें एनर्जी सप्लाई की थी और तब हमें ये स्टेट मिली है। तो जो सप्लाई की हुई एनर्जी है वो एनर्जी कंजर्वेशन से इसके पास रहेगी। तो अब इस सिस्टम का और इस सिस्टम का एनर्जी में जो डिफरेंस होगा वो कहलाएगी बाइंडिंग एनर्जी। तो बेसिकली बाइंडिंग एनर्जी की डेफिनेशन होती है किसी न्यूक्लियस के सारे न्यूक्लियॉन्स को एनर्जी देके तोड़ के, उनके बॉन्ड को तोड़ के उनको फ्री करने में लगाई गई टोटल एनर्जी बाइंडिंग एनर्जी होती है। सो बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला कैसे लेते हैं? अब हम जानते हैं आइंस्टीन ने कहा था E is equals to M C square होता है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि ये जो स-, हमारे पास में, अ, जो न्यूक्लियस है उसमें मान लीजिए Z प्रोटॉन है और A उसका मास नंबर है, तो प्रोटॉन कितने हैं Z, तो जितने भी प्रोटॉन हमने अलग किए होंगे उनका टोटल मास कितना हो जाएगा Z M P, और जितने भी न्यूट्रॉन हमने अलग किए हैं उसका मास कितना हो जाएगा A minus Z M N, ये न्यूट्रॉन का मास हो जाएगा, करेक्ट। तो ये तो हमारा कौन सा सिस्टम जो हमने सेपरेट कर लिया था, और उससे पहले जो न्यू-, न्यूक्लियस था वो बंधा हुआ न्यूक्लियस था, उसका मास सपोज करो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं एम ए जेड से, करेक्ट। सो हम इन दोनों का डिफरेंस अगर लेते हैं तो Z M P plus A minus Z M N, ये डिफरेंस माइनस एम ए जेड, ठीक है। इस पूरे को ये डेल्टा एम हो गया। अगर इस पूरे को एनर्जी में कन्वर्ट करना है तो सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दे, जैसे ही सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगी आपकी बाइंडिंग एनर्जी जो कि यहाँ लिखी हुई है, देख लो Z M P plus A minus Z M N minus M A Z C square आपकी बाइंडिंग एनर्जी हो जाती है। और बाइंडिंग एनर्जी की जो डेफिनेशन एग्जाम में आएगी वो याद रखना, binding energy is that energy which is required for the separating The constituent particles of the nucleus, that is Z protons and A minus Z neutrons, are brought from infinity and they composite nucleus of mass M A Z is made, then the amount of energy released will be equal to the binding energy. मतलब अगर न्यूक्लियस ऑलरेडी है आपको दिया हुआ है तो तोड़ तोड़ के आपने अलग किया है तो बाहर से सप्लाई करी है तो वो बाइंडिंग एनर्जी है। अगर इसका उल्टा होता, मतलब सेपरेटेड इन्फिनिटी पे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रखे होते और वो इन्फिनिटी से आके न्यूक्लियस बना लेते, तो जितनी बाइंडिंग एनर्जी प्रीवियस केस में थी उतनी ही एनर्जी रिलीज होगी, क्योंकि तोड़ने के लिए अगर देनी पड़ रही है तो बनाने के लिए वो रिलीज होगी। ठीक है, अब हमारे पास में यहाँ पे क्या करते हैं, अगर एम एच जो है वो हाइड्रोजन का मास है और एम ए जेड हमारे एटम का मास है जिसकी बाइंडिंग एनर्जी हमें निकालनी है, तो ई बी का जो फॉर्मूला है उसे हम क्या लिख सकते हैं, उसे हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं, आ, यस, हमारे पास कितना था फॉर्मूले में, जेड एम पी था। जेड एम पी मतलब एक हाइड्रोजन के पास में बेसिकली एक प्रोटॉन ही होता है, तो हाइड्रोजन के न्यूक्लियस का जो मास है उसे एम एच बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एम एच रख देंगे तो इक्वेशन वन जो है वो इस फॉर्म में आ जाएगी। सो ये भी हमारे पास होता है। अच्छा, मास डिफेक्ट क्या होता है, जो हमने डिफेक्ट, अ, चेंज लिया है मास के अंदर, ये वाला और ये वाला, मतलब सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करने के अलावा जो फैक्टर बचा हुआ था वो हमारे पास मास डिफेक्ट होता है। तो मास डिफेक्ट के टर्म्स में हमारे पास में जो इक्वेशन है वो सी स्क्वायर को हटा दो, बस सी स्क्वायर को हटा दिया तो मास डिफेक्ट आ जाएगा। बस एनर्जी में कन्वर्ट करना है तो सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर लो, दैट्स it. ठीक है, ये हमारे पास में आ गया। अब हमारे पास में यहाँ पे यस, हमें बाइंडिंग एनर्जी जो है वो क्या करनी है, बाइंडिंग एनर्जी जो होती है वो मास डिफेक्ट जितना भी आया है उसको एनर्जी में कन्वर्ट करना होता है। तो डेल्टा एम को सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, और आपको पता हो तो हमने जब ए एम यू को एम ई वी में कन्वर्ट किया था तो बाइंडिंग एनर्जी को आपके पास डेल्टा एम जो है वो ए एम यू में मिला है। तो अगर सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया है तो इसका मतलब nine three one point five से मल्टीप्लाई करोगे तो बाइंडिंग एनर्जी किसमें आ जाएगी, आपके पास एम ई वी के अंदर आ जाएगी। ये हमारे पास बाइंडिंग एनर्जी आ गया। ठीक है, पैकिंग फ्रैक्शन जो होता है वो हमारे पास पैकिंग फ्रैक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, सो ये नहीं आएगा। Let me see binding energy का और कौन सा टॉप पार्ट आपके पास आ रहा है, पैकिंग फ्रैक्शन नहीं आ रहा है हमारे पास में। ये कुछ क्वेश्चंस है यहाँ पे बाइंडिंग एनर्जी निकालने के, तो आप किससे मैं बता देती हूँ ये मैं कहाँ से कर रही हूँ। ये सी बी एच की बुक है न्यूक्लियर फिजिक्स की, है ना, बहुत अच्छे से उसमें दे रखा है इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है। तो बाइंडिंग एनर्जी आप निकाल सकते हैं यहाँ से। एंड यस, यहाँ पे भी कुछ क्वेश्चंस ही दे रखे हैं, पोस्ट करके आप ये क्वेश्चन चाहो तो करके देख लेना। एक मिनट, बाइंडिंग एनर्जी का कर्व जो है वो अलग से आता है क्या, या इसी में आएगा?
हाँ ये देख लो एक बार, variation of binding energy with mass number, ये Binding Energy Curve है और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इफ बाइंडिंग एनर्जी, सपोज करो किसी मास नंबर ए की टोटल बाइंडिंग एनर्जी बी है, यानी टोटल न्यूक्लियॉन्स को तोड़ के अलग करने के लिए हमें बी एनर्जी चाहिए, तो एक न्यूक्लियॉन को अलग करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए होगी, बी बाय ए। सो इसे हम बी बार से रिप्रेजेंट करते हैं, which is binding energy per nucleon, ठीक है। सो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन हमारे पास ये हो जाएगी, और इसे हम क्या कहते हैं, स्पेसिफिक बाइंडिंग एनर्जी भी कहते हैं। और हमारे पास में, हाँ, बाइंडिंग एनर्जी का जो एक्सपेरिमेंटल कर्व आता है वो हमारे पास में आता है कुछ इस तरह का। वो ग्राफ कहाँ है यार, ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं पहले बता रही थी आपको। ये ग्राफ आप ध्यान से देखिए एक बार। This is the graph between binding energy per nucleon, यानी बी बाय ए का ए के साथ में ग्राफ है। अब ये ग्राफ आप देख लीजिए, यहाँ पर जो भी पॉइंट्स है ये न्यूक्लियस है, अलग अलग टाइप, अलग अलग नंबर के न्यूक्लियस हैं। सो ये ग्राफ का शेप कुछ ऐसा आता है, ये पहले इंक्रीज होता है, है ना, और फिर ये मैक्सिमम वैल्यू पर पहुँचता है यहाँ पे कहीं पे, और ये फिर डिक्रीज होता है यहाँ पे। तो ये ग्राफ जो भी है, अब इस ग्राफ के जो रिजल्ट्स हैं या ऑब्जर्वेशन है वो हमें यहाँ पर थोड़ा सा पढ़ना है, है ना। सो इस ग्राफ के जो ऑब्जर्वेशन है वो देख लीजिए आप। Why it is starting from third, okay. So यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास जो Binding Energy Curve है उसके कुछ कंक्लूजन है वो आपको याद रखने हैं। फर्स्ट जो है ये बताता है कि ए लेस देन ट्वेंटी के लिए जब जब ए की वैल्यू फोर, एट, ट्वेल्व, सिक्सटीन होती है, यानी helium, beryllium, carbon, oxygen, neon, तो जो बाइंडिंग एनर्जी होती है वो अपने नेबर न्यूक्लियाई से, हाँ, क्योंकि आपने देखा था ऐसे स्विच हो रहा था ग्राफ, ऐसे स्विच हो रहा था, यानी यहाँ पर जो न्यूक्लियस है वो इधर वाले न्यूक्लियस और इधर वाले न्यूक्लियस दोनों से ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी रख रहा है। सो वो कौन से न्यूक्लियस होंगे, ये फोर, एट, ट्वेल्व, सिक्सटीन वाले होंगे, यानी इनकी जो बाइंडिंग एनर्जी होगी वो अपने नेबरिंग, नेबर न्यूक्लियाई से ज्यादा होगी। दीज पीक्स आर फॉर, ये पीक क्यों आती है, क्योंकि इनमें प्रोटॉन भी इवन है और न्यूट्रॉन भी इवन है, तो इस कंडीशन में स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, स्टेबिलिटी ज्यादा होने की वजह से बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा आ जाती है, ठीक है। सेकेंड हमारे पास में है, we observe from the graph that the mean binding energy increases sharply from two to twenty with sharp peaks. ये हमने अभी भी देखा, अ, टू फोर पे हमें पीक्स मिल रही है, ये यहाँ पे, ये टू, ये फोर पे मिल रही है ना पीक, फोर पे, फिर हमें एट पे पीक मिल रही है, फिर हमें ट्वेल्व पे पीक मिल रही है, इस तरह से। थर्ड हमारे पास में क्या है, ए इक्वल टू फिफ्टी सिक्स से लेके ए इक्वल टू टू थर्टी एट तक बाइंडिंग एनर्जी डिक्रीज होती है, जो मैंने आपको ग्राफ में बता ही दिया था। यहाँ पे फिफ्टी सिक्स से लेके ये रहा, फिर म-, मतलब मैक्सिमम फिफ्टी सिक्स पे आएगा, उसके बाद डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा।
जो कि ये बताता है। और बाइंडिंग एनर्जी कहाँ से कहाँ तक डिक्रीज होती है, तो 56 पे वो 8.8 होती है और लास्ट जब डिक्रीज होती है तो 7.6 तक पहुँच जाती है। इसके बाद है ए ग्रेटर देन 16 के लिए कर्व जो होता है वो बीच में थोड़ा सा फ्लैट होता है, यानी मीन बाइंडिंग एनर्जी 8 एमईवी आती है। वो मैंने प्रीवियस में सेचुरेशन प्रॉपर्टी में बताया था। सेचुरेशन में मैंने आपको कहा था ना कि बी जो होता है बी बाय ए कांस्टेंट आता है, यानी फ्लैट ग्राफ मिलेगा। सो बीच में ग्राफ जो होता है वो फ्लैट मिलता है। और यहाँ पे है कि बहुत ज़्यादा हैवी न्यूक्लियाई हो यानी 150 से ज़्यादा, या बहुत ज़्यादा लाइट न्यूक्लियाई हो यानी ए लेस देन 20, तो जो बाइंडिंग एनर्जी होती है वो कम होती है as comparison to nuclei which have mass number between 20 to 150। मतलब ये कहना चाह रहा है कि बहुत ज़्यादा हल्का न्यूक्लियाई होगा या बहुत ज़्यादा भारी न्यूक्लियाई होगा, तो जो बीच रेंज वाले न्यूक्लियाई है उनकी बाइंडिंग एनर्जी के कंपैरिजन में इनकी बाइंडिंग एनर्जी जो होगी वो कम होगी। इसी वजह से अपनी बाइंडिंग एनर्जी को बढ़ाने के लिए ये जो 20 से कम वाले न्यूक्लियस हैं ये मिलके फ्यूजन करते हैं और फ्यूजन करके ये मिड रेंज में आ जाते हैं, मिड रेंज में बाइंडिंग एनर्जी बढ़ जाती है। इसी तरह से बहुत ज़्यादा हैवी न्यूक्लियाई है उनकी बाइंडिंग एनर्जी कम होती है, तो उनको बढ़ाने के लिए मिड रेंज में आना होता है। तो यूरेनियम की बात करते हैं तो वो दो छोटे-छोटे पार्ट में टूट के मास नंबर कम आ जाता है, यानी वो भी मिड रेंज में आ जाते हैं। तो हैवी न्यूक्लियाई टूट के मिड रेंज में आते हैं, दिस इज कॉल्ड फिशन। और जो लाइट न्यूक्लियाई है वो जुड़ के मिड रेंज में आता है, दिस इज कॉल्ड फ्यूजन। तो यहाँ पर वो दिखाया हुआ है ना, ये फ्यूजन बताया हुआ है और यहाँ पे फिशन का बताया हुआ है। इसके अलावा कुछ मैजिक नंबर्स होते हैं, अ, two eight twenty twenty eight fifty two, इनकी जो बाइंडिंग एनर्जी होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है, इन्हें मैजिक नंबर्स बोलते हैं। ये शेल मॉडल से समझ में आता है हमें कि क्यों होता है। अ, इसके अलावा हमारे पास में क्या होता है यहाँ पे, it is also found from the calculation, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है यार। बस, अ, इसके जो मेन फीचर्स है वो तो हमने समझ ही लिए हैं और इसके फीचर्स है भी नहीं, दैट्स इट यार, इसके फीचर्स यही है। हाँ, सो ये Binding Energy Curve जो है ये आपको पता होना चाहिए, दैट्स ऑल। एंड, uh, हमारे सिलेबस में बाइंडिंग एनर्जी ये मैंने आपको बता दिया है ना, ये वाला जो Binding Energy Nucleus है ये वन हमने डेरिवेशन तो कर ही लिया था, एटॉमिक का छोड़ दो। और ये एग्जाम्पल समझा रखा है यहाँ पे, ये कैलकुलेशन हो रखा है, बाइंडिंग एनर्जी के कुछ प्रॉब्लम्स है यहाँ पे जो कि आपको करने हैं। ओके, Binding Energy Curve नहीं है। इसके बाद लिक्विड ड्रॉप मॉडल है जो कि हम बाद में करेंगे।